Hello students, welcome to WifitoliFi. मैं शिवाय सिंह। आज का जो हमने टॉपिक लिया है ap, और ap का ये लास्ट हेडिंग है sum of first n terms of an ap। इसके पहले जो पिछले एपिसोड से उसमें हमने डिस्कस किया था कि इंट्रोडक्शन के साथ साथ आप एन टर्म की वैल्यू कैसे निकाल सकते हैं, एन टर्म की वैल्यू कैसे निकाल सकते हैं। आज का जो टॉपिक है वो है sum of first n terms of an ap। जैसे मान लेते हैं कि इसकी ज़रूरत क्यों पड़ी। जैसे मान लेते हैं आपको example कि कोई ap के फॉर्म में एक नंबर है one two three and so on up to hundred, यानी इतने नंबर्स दिए गए हैं हंड्रेड तक। यदि आपसे कहा जाए कि एक से हंड्रेड तक के नंबर आप सभी को जोड़ के बताइए तो one plus two two is equal to three, three plus three six, यानी आपको बहुत टाइम लग जाएगा, ठीक है ना। और इसीलिए हमें सम करने की ज़रूरत पड़ी ap के फॉर्म में, यदि ap के फॉर्म में सीरीज दी है तब। तो इसे देखते हैं कि फार्मूला कहता क्या है और कैसे ये हम इसे फाइंड कर सकते हैं। तो आते हैं फार्मूले पे। फार्मूला आपका होता है, जैसे मान लेते हैं कि सम को हम कैपिटल एस से इंडिकेट करते हैं और इसका फार्मूला हो जाता है N by two under bracket two A plus N minus one D. Clear? मैं आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ इसमें टर्म क्या है। एन जो है नंबर ऑफ टर्म है, ठीक है ना, कितने नंबर्स का हमें सम निकालना है। जैसे मान लीजिए कि वन से हंड्रेड तक के नंबर का सम निकालना है तो यहाँ पर हंड्रेड हो जाएगा, यानी कितने नंबर हैं एन हो जाएगा। ए, ए क्या है, फर्स्ट टर्म है, टू से मल्टीपल है, प्लस एन वही है, और डी क्या है, कॉमन डिफरेंस है। अब इसी को समझने के लिए हम एक example से sum of terms in ap को समझते हैं। ये तो फार्मूला हो गया, आप इसको हमेशा दिमाग में रखिएगा, ठीक है। इस पर क्वेश्चन बहुत पूछे जाते हैं बोर्ड में। तो इसमें समझने के लिए मैंने यहाँ पे एक क्या लिखा हुआ है, एक example लिखा हुआ है। तो example को एक्सप्लेन करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि यदि अभी तक आपने चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को भी SUBSCRIBE कर दीजिए, और यदि वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक भी करें, अपने फ्रेंड सर्कल में शेयर भी करें, ठीक है। और कोई डाउट होता है तो कमेंट भी करें। तो अब example ये है कि find the sum of the first twenty two terms of the ap, यानी एक ap हमको दिया हुआ है eight three minus two and so on. तो ये तो एन टर्म तक जाएगा, इसकी कोई फाइनाइट वैल्यू नहीं है, इनफाइनाइट ap है। तो हमें सम करना है ट्वेंटी टू टर्म तक, ठीक है ना, उससे ज़्यादा नहीं, ट्वेंटी टू टर्म तक ही करना है। तो सम करना है बहुत आसान है, हम सीधे फार्मूले पर आ जाते हैं। S is equal to N by two two A plus N minus one D. Clear? अब इसमें वैल्यू पुट कर देंगे। जैसे हम देखेंगे कि एन की वैल्यू क्या होगी, तो हमें बोला है कि पहले से फर्स्ट ट्वेंटी टू टर्म्स, यानी शुरुआत से लेके ट्वेंटी टू टर्म तक ही जाना है। तो ट्वेंटी टू एन की वैल्यू आ गई, divided by two, two A, A की जगह पे क्या है, ए एक फर्स्ट टर्म है और फर्स्ट टर्म में एट है, यानी एट लिखा जा सकता है, प्लस एन एन की वैल्यू क्या हमने देखा? ट्वेंटी टू माइनस वन और डी क्या निकल सकता है? डी जैसे वैल्यू हमको मालूम होता है A two minus A one होता है, या फिर इसे ऐसे भी लिखा जा सकता है A N minus A N minus one term ठीक है ना? तो ए टू यानी ए टू की जगह पर क्या है? थ्री है माइनस एट की जगह पर क्या है? सॉरी ए वन की जगह पर क्या है? एट है। तो क्या आ जाएगा? माइनस फाइव यानी डी की वैल्यू क्या आ जाएगी? माइनस फाइव आ जाएगी। अब यहाँ पर वैल्यू आप पुट कर दीजिए माइनस फाइव ये डी की वैल्यू है, ठीक है? अब आगे चलते हैं twenty two divided by two two eight या सिक्सटीन भी अगले स्टेप में लिख देंगे, ठीक है? प्लस ये क्या हो जाएगा? ट्वेंटी वन माइनस फाइव अभी क्या हो जाएगा? डिवाइड होगा तो एलेवन हो जाएगा आपका, टू एट या सिक्सटीन हो जाएगा, माइनस इसे मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना हो जाएगा? वन हंड्रेड फाइव, ठीक है ना? क्या आ जाएगा? एलेवन और इसमें sixteen minus one hundred five यानी निगेटिव में ही आएगा माइनस एटी नाइन, ठीक है ना? अब इसे आंसर निकालते हैं, मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आ जाएगा आपका? नाइन सेवन नाइन, ठीक है ना? निगेटिव है, निगेटिव लगा देंगे, यानी सम, यानी हमें इस एपी के अनुसार ये आ गया, ठीक है ना? इस एपी के अनुसार हमें जो 22 टर्म्स निकालना है, 22 टर्म तक सम निकालना था, वो कितना आंसर आया? माइनस नाइन हंड्रेड सेवेंटी नाइन। तो बहुत आसान था, बस हमने फार्मूले का ही इस्तेमाल किया। तो आई होप ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो प्लीज़ इसे लाइक कर दीजिए, और यदि आप मेरे फेसबुक पेज पे देख रहे हैं तो प्लीज़ पेज को भी लाइक कर दीजिए। Thanks for watching and visit again.